आज हमारे साथ में हैं भागलपुर पिहार से आशिश कुमार जी कान में भारी बन सुनाई में गिरावट कान के बेहने इत्यादी तर्लीफों के चलते हैं हमारी पास पहुंचे हैं और आप हम देखना चाहेगी कान में क्याट ज़गा है राइट यह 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 तो में अप्रेटर्चिन के बचाहे यह यह युश्यकर तरह हैं है दो अब हो गंदा उसको साब करें थेखे घाएगा इन्याद QUE ÖS जो काम लगातार बना रहता है आपको नाथ बंद रहता है कि शर्ट कर दिखाएंगे देखी में तर नाथ को चेक कर देखेंगे देन इस ट्राइट कान से समद्ध तक्लीफ के लिए टीम दोर आपको विस्तरे तद्धन के जाएगा वानर संभव के जाएगा के कान के तक्लीफ के लिए बना के दिशाएंगे थैंक्स को की इंट्रेश्ट के ने शोड़र जाहेगा आशिश जी के एवेवेम एग्जामशन अंडर माइक्रोस्कोप और वेक्स लीमोल के बाद आपको देखना जाहें कि पान के पर्दे में पर्पॉरेशन की क्या स्थी थी थी ये चीदा है और इसके चारतरप की जो दिवार है वो भी खराब है देखें, साथ में डरी नहीं, साथ में मध्य कंड में भी रिलन्ज चल रही है अंदर चमक देखें आप, मिडल एर दमेज है, मिडल एर से मिमारी बन के आगी है बिहार नमस्कार जैहिन, अशुक बेस्च हलकर में आपका स्वागत है, आज हमारे साथ में है आशीश कुमार जी भागलपूर बिहार से, कान की तकलिफ के चलते हैं, आप हमारे पास पहुंचे हैं, आशीश जी कान में क्या तकलिफ रहती है? कान में जो है, पूरा इंदा से सब पूरा भारी लगता है, कान परदाम छेथ है, और हलका पीप सब भी आता है, एक दो दो में नाम है जी, आपकी गाउं का क्या नाम है? जै, आपके कान की तकलिफ के लिए कूरण आंतरिक दुर्बीन Pद 55 से कान का ओपरेशन होगा और आकीन तकलिफों से आपको मुक्ति दुलाने का प्रियास किया जाएगा ओल्दा बैस्स गूट लेग, जैहन तो ओपरेशन के बाद आशिश जी की कान को हम देख पा रहे हैं मद्यकर्ण में अडिजन्स बिमारी थी जी से निकला गया है और दिमिज छेते उसे बनाए गया है और कान के आंतरी के हिस्से में हम देख पा रहे हैं जैल फोम हमें दिखाई दे रहा है ड्रेसिंग और अब हम कान का पिछला और उपर हिस्सा देख पा रहे हैं यह नीटन क्लीन है यह किसी प्रिकार का इंसीजन स्टिच नहीं है क्योंकि यह ट्रांसकनल मेथेट से हुआ है और अब हम आशिश जी से मिलना चाहेंगे अशिश जी कैसे हैं ठीक है प्रसन है ऑपरेशन में कोई दर्द तकलिफ तो नहीं हुई ठीक है सुनाई कैसा दे रहा है अच्छा सुनाई दे रहा है ठीक है तो अब ग्रसिंग करके आपको वाड में शिफ्ट करेंगे ठीक है ठीक है ओके भागलपूर के युवाओं को कोई संदेश देना चाहेंगे जो इस तरह की तकलिफों से कान की बिमारियों से ग्रसित हैं और अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे कैरियर में आगे नहीं बढ़ पा रहे यहां के आप अराम से करवा सकते हैं यह सर खुद अभी आएंगे जी तैंक यू अल दा बैस्ट गूट लग जैहिए झाल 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 झाल